हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं बनाने जा रही हूँ हलवाई स्टाइल लच्छेदार Lauki Ki barfi. इसमें ना हमने खोए का इस्तेमाल किया है, ना कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया और ना ही चाशनी बनाने का झंझट। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, घर के ही सामानों से बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। इनको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये दो लौकी ले ली है। इनको जो है छील लेंगे अच्छे से और धो लेंगे। उसके बाद इनको देखिए इस तरीके से हमें कटिंग करनी है। पहले ऐसे बड़े बड़े पीसेस में काटने के बाद फिर ऐसे बीच में से हाफ करेंगे। ये जो बीच का हमारा पार्ट है इसको हमें कट करना है, जिसमें बीज होते हैं ना हल्के हल्के से, इस पार्ट को जो है हमें निकाल लेना है। अब इस बाकी के हिस्से को हमें ग्रेट कर लेंगे। तो इसी तरीके से अपनी पूरी लौकी जो है मैं तैयार कर लेती हूँ ग्रेट करके। तो मैंने यहाँ पर सभी लौकी ग्रेट कर ली है। अब इसका हमें पानी अलग करना है, तो उसके लिए ऐसे आप हाथ से दोनों हाथों के बीच में दबाएँ और कस के निचोड़ दें तो आराम से हमारा जो है पानी निकल जाता है। अगर आपसे ऐसे ना हो तो आप एक काम करिए, मसलिन क्लॉथ होता है वो ले लीजिए या कोई बड़ा सा हैंकी ले लीजिए, उसमें सारा डाल के कस के निचोड़ दीजिए तो आपका आराम से पानी अलग हो जाएगा और लौकी अलग हो जाएगी। बिल्कुल इस तरीके से देखिए। अब ये जो बचा हुआ है इसको हम छान लेंगे और ये हमारी जो लौकी है वो देखिए कितनी बढ़िया हमारी तैयार हो गई है। और इसका जो पानी है ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। एज ए लौकी के जूस की तरह भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे छानने के बाद में इसमें थोड़ा सा नींबू और काला नमक डाल के पी सकते हैं या इसको आटे में गूंद लें, रोटी में भी काम आ जाता है। अब बनाते हैं barfi. तो उसके लिए मैंने यहाँ एक पैन में ले लिया दो चम्मच देसी घी। अब इसमें डाल देंगे जैसे ही मेल्ट होता है अपनी सारी लौकी जो हमने अच्छे से निचोड़ के तैयार करी थी। अब इसको डालने के बाद अब हम जब इसको घी के साथ भूनेंगे तो इसका कलर, इसमें जो खुशबू आती है बहुत ही बढ़िया आती है। एक अलग सी बहुत ही बढ़िया सी शाइन आती है हमारी Lauki Ki barfi में इस घी की वजह से। और घी के साथ जब भूनते हैं हम लौकी को तो इसमें बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ जाती है। इस तरीके से हम इसको दो तीन मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे, भून के फिर इसको ढक के रख देंगे ताकि इसको हम पकाएँगे थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तीन से चार मिनट के लिए। तीन चार मिनट तक पकाने के बाद फिर इसको हम खोलते हैं और इसको हम चला लेते हैं। देखिए इसका जो पानी था ऑलमोस्ट सारा खत्म हो चुका है। तो अब यहाँ इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे एक गिलास दूध और दूध को डाल के इसको अच्छे से कर लेंगे इसे मिक्स। अब इस दूध के साथ हम इसको पकाना है जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए हमारी लौकी। मगर दूध के साथ ही मैं इसमें यहाँ पर थोड़ी सी डाल रही हूँ इसमें चीनी भी मीठे के लिए अभी, ताकि चीनी भी अपना पानी छोड़ देगी और फिर दोनों मिलके एक साथ पक जाएँगे अच्छे से। तो मैंने यहाँ पे चीनी ले ली है। तो अब इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे खोए और कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल तो नहीं कर रही हूँ, तो उसकी जगह यहाँ पर मैंने लिया है जो घर में हमारे दूध के ऊपर मलाई आ जाती है ना, वो वाली मलाई। तो एकदम गाढ़ी गाढ़ी फ्रिज में रखी हुई मलाई है, मैं इसको डाल देती हूँ। इससे भी वही बढ़िया टेक्सचर आने वाला है। बिल्कुल घर की ही चीज़ों से हमारी देखिए बन के तैयार हो जाएगी। हमने इसमें कोई चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ रही है। चाशनी की भी हमारी टेंशन नहीं है, चीनी भी हमारे साथ में इसी में गल जाएगी। अब इसको ढक के पकाएँगे जब तक इसका पानी अच्छे से जल ना जाए।
ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से आप बीच में इसको खोलें और बीच में से इस तरीके से एक दो बार चला लें। काफ़ी हद तक वैसे पानी जल चुका है इसका, मगर अभी हम इसको और ढक के पकाना है क्योंकि बिल्कुल सूखा नहीं हो गया है अभी। जब तक हमारा पानी बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए, हमें जब तक पकाना होगा। ये देखिए, इस बार हमारा पानी अच्छे से जल चुका है। बिल्कुल इसमें पानी नहीं बचा, बहुत हल्का हल्का सा सॉफ्टनेस है और एकदम गल चुकी है Lauki. अब इस स्टेज पे हमारी लच्छेदार barfi में थोड़ा सा Coconut का फ्लेवर अच्छा लगता है तो मैं dessicated Coconut थोड़ा सा डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा मैंने लिया है पाउडर मिल्क, बिल्कुल वही वाला टेक्सचर आ जाएगा जो हलवाई वाला होता है। थोड़ा सा इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए लिया है मैंने, क्योंकि इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है barfi में। हाँ, अगर आप चाहें तो इसके यहाँ रोज़ एसेंस या केवड़ा एसेंस कुछ डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, मगर छोटी इलायची बहुत बढ़िया लगती है। इसको अच्छे से मिक्स करके हमें इसको अच्छे से भूनना है। अब हमें ढक के नहीं पकाना, इसको अच्छे से भूनना है दो तीन मिनट तक। और इसको बाजार जैसा लुक देने के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ थोड़ा सा green food colour. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐसे ही खाएं, स्वाद तो बहुत बढ़िया आएगा, मगर देखने में भी अच्छी लगे, कलर भी इसका प्यारा लगे, क्योंकि Lauki जो है वो बनने का थोड़ा सा इसका कलर बुझा बुझा सा हो जाता है। अब इस तरीके से food colour आप चाहें तो लिक्विड और कैसा भी ड्राई इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, बट अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा। देखिए कितना प्यारा हमारे इसमें कलर आ गया है और हमारी भुनके भी अच्छे से तैयार हो चुकी है। देखिए पैन बिल्कुल छोड़ दिया है, इस स्टेज तक हमें भूनना होता है। जैसे ही हमारी पैन छोड़ दे तो समझ लो हमारी जमने के लिए तैयार है barfi. इस स्टेज पे हम गैस कर देंगे बंद और इसको तुरंत जमने के लिए रख देंगे। तो मैंने बेकिंग ट्रे में पहले से ही यहाँ पेपर लगा के तैयार कर रखा है, इसमें डाल देते हैं और इसको सेट कर लेते हैं। आप इसको किसी भी प्लेट में या थाली में जमने के लिए रख सकते हैं और बटर पेपर ना हो तो एक बार उसमें थोड़ा सा घी जरूर लगा लें, जिससे कि नीचे चिपके नहीं। तो यहाँ बटर पेपर मैंने इसलिए लगाया क्योंकि इससे आसानी से निकल जाता है। उसको सेट करने के बाद अब इसके ऊपर थोड़ी सी गार्निशिंग कर देते हैं। तो मैं गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पे थोड़े से चॉप्ड Dry fruits ले रखे हैं, यानी कि थोड़े से बादाम हैं, थोड़े से काजू हैं, और इनको इस तरीके से डाल के इनको हल्का सा सेट कर देंगे, इसमें हल्का दबा देंगे जिससे कि इसमें सेट हो जाए अच्छे से। आप चाहे तो चांदी के वर्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे चाहे इसको वैसे गार्निश करिए और इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दीजिए। और दो घंटे के बाद ये देखिए हमारी barfi कितनी बढ़िया सेट हो चुकी है। इसको बाहर निकाल लेते हैं। मैंने बटर पेपर इसलिए लगाया था क्योंकि देखिए बटर पेपर की सहायता से निकालने में कितनी आसानी रहती है। और ये देखिए हमारी barfi कितनी अच्छी सेट हो चुकी है। अब हम इसके पीसेस कट करने हैं, तो अपनी मनपसंद शेप में आप जैसे चाहे इसके वैसे पीसेस कट कर सकते हैं। मैं तो सिंपल स्क्वायर पीसेस कट करने जा रही हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स देखा आपने, बिना किसी चाशनी के झंझट के, बिना कंडेंस्ड मिल्क के कितनी आसान सी रेसिपी और कितनी जल्दी बन के तैयार हो गई है। है ना कितनी बढ़िया हमारी Lauki ki barfi, खाने में तो स्वादिष्ट है। ये देखिए कितनी आसानी से बाहर निकल आई, कितना प्यारा लग रहा है इसका कलर, इसका टेक्सचर लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल। और यकीन मानिए खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुई है।
तो फ्रेंड्स, अब आप लोग भी एक बार इस रेसिपी से अपने घर में Lauki Ki Barfi बनाइए, खाइए और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।